हेलो स्टूडेंट्स, मैं हरिण प्रताप सिंह आप सभी लोगों का अपने इस एजुकेशनल चैनल पर स्वागत करता हूं। स्टूडेंट्स, आज हम लोग इस वीडियो में इंग्लिश ग्रामर के अंतर्गत अध्ययन करेंगे सिंथेसिस का, और सिंथेसिस में हम लोग पढ़ेंगे combination of simple sentences into one simple sentence, अर्थात दो या दो से अधिक सिंपल सेंटेंसेस को मिला के एक सिंपल सेंटेंस बनाना। जैसा कि मैंने प्रीवियस वीडियो में आपको बताया है कि दो या दो से अधिक सिंपल सेंटेंस को मिला के सिंपल सेंटेंस बनाने की कई कुल जो है छोटी बड़ी आठ विधियां हैं, जिसमें ऑलरेडी मैं बहुत सारी वीडियो अपलोड कर चुका हूं, केवल अब एक या दो ही बचा हुआ है। ठीक है, तो आज जो है, आज हम लोग को पढ़ना है यूज़ ऑफ Adjective, कि किस प्रकार हम Adjective का प्रयोग करके दो या दो से अधिक सिंपल सेंटेंस को मिलाकर एक सिंपल सेंटेंस बनाएंगे। तो आइए स्टूडेंट्स, हम लोग बिना समय गवाए शुरू करते हैं। तो ये समझते हैं कि आ, हम लोग Adjective का कैसे यूज करेंगे, कैसे हम पहचानेंगे सेंटेंस को, और वहाँ पर हम कैसे Adjective को यूज करके हम सिंपल सेंटेंसेस को एक सिंपल सेंटेंस में कंबाइन करेंगे। देखिए यहाँ पर स्क्रीन पर आपके सामने कुछ लिखा हुआ है, पहले हम इसको पढ़ते हैं फिर हम लोग समझते हैं। देखिए इसमें लिखा है कि जब दोनों वाक्यों में से किसी एक वाक्य में ऐसे विशेषण का प्रयोग किया गया है, अर्थात ऐसे Adjective का प्रयोग किया गया है जो दूसरे वाक्य में किसी संज्ञा की विशेषता प्रकट करता है, तो उस विशेषण को मुख्य रूप से नाउन के पास रखकर सिंपल सेंटेंस बनाते हैं। देखिए दो सेंटेंस, दो सिंपल सेंटेंसेस दिए गए होंगे, ठीक है, और, और उन दोनों में से किसी एक सिंपल सेंटेंस में जो है ऐसे विशेष, ऐसे Adjective का प्रयोग किया गया है जो दूसरे वाक्य में किसी नाउन की विशेषता प्रकट करता है, तो हम क्या करेंगे कि उस Adjective को मुख्य रूप से उस नाउन के पास हम रख करके सिंपल सेंटेंस बना देंगे। अब आइए एग्जाम्पल देखेंगे तो समझ में आएगा। अब यहाँ पर देखिए आपके सामने एक सेंटेंस दिया गया है, दो सिंपल सेंटेंसेस दिए गए हैं। तो क्या कर रहा है कि आई बॉट अ पेन, मैंने एक पेन खरीदा, इट वाज चीप, यह सस्ता था। क्या कर रहा है इसमें, मैंने एक पेन खरीदा, यह सस्ता था। अब देखिए पह, दूसरे वाक्य में ये जो चीप शब्द है, ये जो चीप शब्द है, ये विशेषता बता रहा है किसकी, कह रहा है क्या सस्ती थी। ये जो है क्वालिफाई कर रहा है किसको, पेन को। क्या सस्ता था, पेन सस्ता था। तो हम इस तरह कर सकते हैं, जैसे अब ये सेंटेंस है, फिर से एक बार इसका अर्थ पढ़ लेते हैं। कह रहा है कि आई बॉट ए पेन, मैंने एक पेन खरीदा, इट वाज चीप, यह सस्ता था। तो हम कह सकते हैं कि मैंने एक सस्ता पेन खरीदा। तो आप कह सकते हैं कि मैंने एक सस्ता पेन खरीदा, I bought a cheap pen, ठीक है, I bought a cheap pen.
देखिए इस तरह हम लिखेंगे, I bought a cheap pen, मैंने एक सस्ता पेन खरीदा। अब दोनों सेंटेंसेस एक में ही कंबाइन हो गए। यहाँ दोनों दो सिंपल सेंटेंसेस एक में कंबाइन होकर के एक सिंपल सेंटेंस बन गए। सिंपल सेंटेंस कैसे पहचानेंगे? देखिए बार बार आप हमारी एक बात हमेशा याद रखिए कि जब भी आप कंबाइन कर लें तो सेंटेंस के स्ट्रक्चर को देखें कि सिंपल सेंटेंस बना है कि नहीं बना है। सिंपल सेंटेंस की मुख्य पहचान है कि इसमें केवल एक फाइनाइट वर्ब होता है। और फाइनाइट वर्ब किसे कहते हैं? फाइनाइट वर्ब के ऊपर सब्जेक्ट का प्रभाव पड़ता है और इससे टेंस की जानकारी होती है। किसकी जानकारी होती है? टेंस की। जैसे I bought a cheap pen, मैंने एक सस्ता पेन खरीदा। अब इसमें ये जो बाट है, ये ये वर्ब जो है ये बता रहा है कि यह सेंटेंस किस टेंस में है, किसमें है? ये पास्ट इंडेफिनिट में है, क्योंकि क्रिया का सेकेंड फॉर्म लगा हुआ है, बाई का बाट होता है। अब ये नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। इसमें क्या कर रहे हैं कि a man came to me, he was wise. इसमें कह रहा है कि a man came to me, एक आदमी मेरे पास आया, he was wise, वह बुद्धिमान था। एक आदमी मेरे पास आया, वह बुद्धिमान था। अब इसमें देखिए, इसमें जो ये वाइज Adjective है और ये क्वालिफाई किसको कर रहा है? ये क्वालिफाई कर रहा है कि मैन को। आदमी कैसा था? आदमी क्या कैसा था? आदमी वाइज था, बुद्धिमान था। तो हम इसको इस तरह कह सकते हैं कि एक बुद्धिमान आदमी मेरे पास आया। हम इसे इस तरह कह सकते हैं कि a wise man came to me, एक बुद्धिमान व्यक्ति मेरे पास आया। अब यह बढ़ गया सिंपल सेंटेंस, क्योंकि इसमें केवल एक ही फाइनाइट वर्ब है, कहाँ है? केम है। इससे पता चल रहा है कि यह वाक्य किस टेंस में है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि the principal fined a boy, the boy was naughty. इसमें क्या करा कि प्रिंसिपल ने क्या किया कि एक लड़के पर फाइन लगाया, अर्थात फाइन का मतलब होता है अर्थदंड लगाना। प्रिंसिपल ने लड़के पर अर्थदंड लगाया। और दूसरे वाक्य का वाक्य का क्या अर्थ है कि द बॉय वाज नॉटी, लड़का शरारती था। प्रिंसिपल ने लड़के पर अर्थदंड लगाया, लड़का शरारती था। तो अब हम देखिए लड़का कैसा था, लड़का जो था वो शरारती था। किसको क्वालिफाई कर रहा है? बॉय को कर रहा है। तो हम इस तरह दोनों सेंटेंसेस को मिला के कह सकते हैं कि प्रिंसिपल ने शरारती लड़के पर फाइन लगाया, अर्थात प्रिंसिपल ने शरारती लड़के पर अर्थदंड लगाया। तो इसका हो जाएगा इस तरह, the principal fined a naughty boy. अब ये सिंपल सेंटेंस हो गया। कैसे? क्योंकि इसमें एक ही फाइनाइट वर्ब है, कहाँ है? वह है फाइंड है। फाइंड से पता चल रहा है कि यह सेंटेंस किस टेंस में है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें कह रहा है कि I bought a shirt, मैंने एक शर्ट खरीदा, इट इज़ वेरी ब्यूटीफुल, यह बहुत सुंदर है। मैंने एक शर्ट खरीदा, यह बहुत सुंदर है। तो अब यहाँ पर देखिए, ये जो ब्यूटीफुल यह एक Adjective है और किसकी विशेषता बता रहा है? शर्ट कैसा है? ये शर्ट सुंदर है। ये किसको क्वालिफाई कर रहा है? ये ब्यूटीफुल शब्द जो है शर्ट को क्वालिफाई कर रहा है, इसकी विशेषता बता रहा है कि शर्ट कैसा है, शर्ट सुंदर है। तो हम इसको दोनों को मिलाकर किस तरह कह सकते हैं कि मैंने एक सुंदर शर्ट खरीदा, मैंने एक सुंदर शर्ट खरीदा, तो इस ब्यूटीफुल को कहाँ लगा देंगे? इस शर्ट के पास रख देंगे, अर्थात इस शर्ट के पहले लिख देंगे। तो ये हो जाएगा इस तरह कि I bought a very beautiful shirt, मैंने एक बहुत सुंदर शर्ट खरीदा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि a man came to my office, एक आदमी मेरे ऑफिस आया, ही वॉज ब्लाइंड, वह अंधा था। क्या करा इसमें? एक आदमी मेरे ऑफिस आया, वह अंधा था। तो हम इस तरह इसको लिख सकते हैं कि एक अंधा आदमी मेरे ऑफिस आया। अब इसमें ये जो ब्लाइंड है ये Adjective है और ये किसको क्वालिफाई कर रहा है? ये मैन की विशेषता बता रहा है। तो हम मैन के पहले इसको लिख देंगे और इसे लिखेंगे कि एक अंधा आदमी मेरे ऑफिस आया। तो देखिए इस तरह हो जाएगा, a blind man came to my office, एक अंधा आदमी मेरे ऑफिस आया। अब ये सिंपल सेंटेंस है क्योंकि इसमें एक ही फाइनाइट वर्ब है, कौन है? केम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें कह रहा है कि Rohan gave some money to a boy, Rohan ने एक लड़के को कुछ पैसा दिया। दूसरा सेंटेंस है द बॉय वाज लैम, लड़का लंगड़ा था। कह रहा है रो, पहला सेंटेंस क्या है कि रोहन ने, Rohan gave some money to a boy, Rohan ने एक लड़के को कुछ पैसा दिया। दूसरा सेंटेंस है द बॉय वाज लैम, लड़का लंगड़ा था। अब लड़के की विशेषता क्या बता रहा है कि लड़का कैसा था? लैम, लंगड़ा था। तो हम इसको इस तरह कह सकते हैं कि एक, एक रोहन ने एक लंगड़े लड़के को कुछ पैसा दिया। हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, Rohan gave some money, Rohan ने कुछ पैसा दिया टू ए लैम मैन, एक लंगड़े लड़के को। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the police caught a thief, police ने एक चोर को पकड़ा। The thief was very notorious, वह जो चोर था बहुत नो, नोटोरियस था। नोटोरियस मतलब कुख्यात, नोटोरियस मतलब कुख्यात। कुख्यात किसे बोलते हैं? जो लोग बुरे कार्यों के लिए प्रसिद्ध होते हैं उन्हें कुख्यात कहते हैं। ठीक है, तो इसमें क्या करा है कि पुलिस ने ए, एक चोर को पकड़ा और चोर कैसा था? चोर नोटोरियस था। तो ये नोटोरियस शब्द जो है किसकी विशेषता बता रहा है? चोर कैसा था? नोटोरियस था, तो ये चोर की विशेषता बता रहा है। तो हम इसको इस तरह ले सकते हैं कि पुलिस ने एक कुख्यात चोर को पकड़ा।
अर्थात पुलिस ने एक नोटोरियस थीफ को अरेस्ट किया। हम ऐसे लिख सकते हैं इसको, the police caught a very notorious thief. अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? अ टाइगर वाज हंग्री, एक टाइगर भूखा था। ही किल्ड ए बुलक, उसने एक बैल को मार दिया। The bullock was hefty, और बुलक कैसा था? हैप्टी था, मतलब मजबूत तंदुरुस्त था, हट्टा कट्टा था, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर इसमें तीन सेंटेंसेस हो गए हैं, तो इसको कैसे कंबाइन करेंगे? देखिए पहली बात क्या करा कि ये टाइगर वाज हंग्री, एक टाइगर भूखा था, तो हम इसको लिख सकते हैं अ हंग्री टाइगर। फिर दूसरा क्या है, ही किल्ड ए बुलक, उसने बैल को मार दिया, the bullock was hefty, bullock कैसा था? हैप्टी था। तो हम इसका इस तरह भी लिख सकते हैं कि, कि उस, कि ए, भूखे टाइगर ने एक, एक हैप्टी बुलक को मार दिया, मतलब एक तग, एक मोटे ताजे या, या एक तगड़े बुलक, बुलक को मार दिया। तो इसका इस तरह होगा कि a tiger killed a hefty bullock, एक टाइगर ने एक हैप्टी बुलक को, एक तंदुरुस्त बुलक को मार दिया। अब नेक्स्ट देखते हैं, कह रहा है कि the principal punished a boy, principal ने एक लड़के को दंडित किया। The boy was naughty, लड़का शरारती था। प्रिंसिपल ने एक लड़के को दंडित किया, लड़का शरारती था। अब नॉटी शब्द यह Adjective है और इसको क्वालि-, किसको क्वालिफाई कर रहा है? ये क्वालिफाई कर रहा है बॉय को। कौन नॉटी था? बॉय था। तो हम इसको नॉटी बॉय लिख सकते हैं। इस तरह, इस तरह कह सकते हैं कि प्रिंसिपल ने शरारती लड़के को दंडित किया, तो इस तरह हो जाएगा the principal punished a naughty boy, principal ने शरारती लड़के को दंडित किया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें क्या करना है कि I bought a pen, मैंने एक पेन खरीदा। It is very beautiful, यह बहुत सुंदर है। I bought it last month, मैंने इसे पिछले महीने खरीदा। I bought it from Mister Sharma, मैंने इसे मिस्टर शर्मा से खरीदा। I bought it for four hundred rupees, मैंने इसे चार सौ रुपये में खरीदा। अब देखिए इसमें जो है कितने सेंटेंसेस हो गए, इसमें पाँच सेंटेंसेस हो गए। तो इसमें पाँच सेंटेंसेस हो गए और इस पाँचों सेंटेंसेस को एक सिंपल सेंटेंस में कंबाइन करना है। तो हम कैसे लिख सकते हैं इसको? मैंने, हम इसको इस तरह लिख सकते हैं कि मैंने पिछले महीने एक सुंदर पेन मिस्टर, मिस्टर शर्मा से चार सौ रुपये में ख़रीदा। इसको इस तरह लिख सकते हैं कि मैंने पिछले महीने में मिस्टर शर्मा से चार सौ रुपये में एक पेन खरीदा।
इस तरह हो जाएगा कि I bought a beautiful pen, मैंने एक सुंदर पेन खरीदा, कितने में? फॉर फोर हंड्रेड रुपीज़, चार सौ रुपये में। किससे खरीदा? From mister Sharma. Mister Sharma से कब खरीदा? लास्ट मंथ, पिछले महीने। तो मैंने मिस्टर शर्मा से, मैंने इसमें है कि मैंने मिस्टर शर्मा से एक सुंदर पेन चार सौ रुपये में पिछले महीने खरीदा। अब देखिए यह सिंपल सेंटेंस है, हो गया। क्यों, कैसे सिंपल सेंटेंस है? क्योंकि इसमें एक ही फाइनाइट वर्ब है वो, और वो भी कहाँ है? बॉट है, कि मैंने खरीदा है। ये इससे पता चला है कि यह किस टेंस में है, यह, यह पास्ट इंडिफिनिट में है और पूरा सेंटेंस जो है सिंपल है। अब ये नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, क्या कर रहा है कि he has to support his family, उसे अपने फैमिली को सपोर्ट करना है। His family is very large, उसका परिवार बहुत बड़ा है। कह रहा है उसे अपने फैमिली को, उसे अपने परिवार को सपोर्ट करना है और उसका परिवार बहुत बड़ा है। तो हम इसको ऐसे कह सकते हैं कि उसे अपने बड़े परिवार को सपोर्ट करना है। इस तरह देखिए, he has to support his large family, उसे सपोर्ट करना है उसके बड़े परिवार को। अब यहाँ पर लार्ज क्या है? यहाँ पर जो लार्ज है वो Adjective है और किसको क्वालिफाई कर रहा है? फैमिली को, क्योंकि फैमिली कैसा है? फैमिली लार्ज है, बड़ा है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? कह रहा है कि ही सा अ लायन, उसने एक शेर देखा। The lion was very furious, शेर, शेर जो था वो बहुत फ्यूरियस था, बहुत भयानक था, ठीक है, बहुत डरावना था, ऐसे कह सकते हैं। तो अब लायन को क्वालिफाई क्या कर रहा है? लायन को फ्यूरियस क्वालिफाई कर रहा है। तो हम दोनों कंबाइन में इस तरह लिख सकते हैं कि मैंने एक फ्यूरियस लायन को देखा, मैंने एक बहुत, मैंने एक बहुत ही भयानक शेर, शेर को देखा। सॉरी, थोड़ा सा जमाई आ गया, ठीक है। इसमें करा है कि उसने जो है एक फ्यूरियस लायन को देखा, एक भयानक शेर को देखा। अब नेक्स्ट इसमें देखिए यहाँ पर है he saw a very furious lion. Next next इसमें कह रहे हैं कि the police caught a terrorist, police ने एक टेररिस्ट को पकड़ लिया। टेररिस्ट का मतलब क्या होता है? आतंकवादी, ठीक है। पुलिस ने एक टेररिस्ट को पकड़ लिया। He was young, वह युवा था। अब देखिए यंग जो है यहाँ पर ये Adjective है, किसको क्वालिफाई कर रहा है? कौन यंग था? तो वहाँ पर ए टेररिस्ट यंग था। तो हम इसको इस तरह कह सकते हैं कि पुलिस ने एक युवा टेररिस्ट को पकड़ लिया। देखिए यह रहेगा कि the police caught a young terrorist, police ने एक यंग टेररिस्ट को पकड़ लिया।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें कि some people kidnapped a child, कुछ लोगों ने एक बच्चे को किडनैप कर लिया। किडनैप मतलब अपहरण करना होता है। इसमें कह रहा है कुछ बच्चों ने, सॉरी, कुछ लोगों ने एक बच्चे का अपहरण कर लिया। He was seven years old, वह सात साल का था। कह रहा है इसमें कुछ ब-, कुछ लोगों ने एक बच्चे का अपहरण कर लिया और बच्चा सात साल का था। तो हम इसको इस तरह कर सकते हैं कि कुछ लोगों ने सात वर्ष के बच्चे को किडनैप कर लिया, इस तरह रहेगा। सम पीपुल किडनैप्ड, कुछ लोगों ने किडनैप कर लिया किसको, a seven years old child, सात वर्ष के बच्चे को। अभी एक चीज़ यहाँ पर आपको नोट भी करनी है, ठीक है। नोट के, नोट क्या है? नोट यह है कि Adjective फ्रेज का भी प्रयोग हो सकता है। Adjective का तो प्रयोग होता ही है, दो या दो से अधिक सिंपल सेंटेंस इसको मिला के एक सिंपल सेंटेंस बनाना, लेकिन इसमें किसका और प्रयोग हो सकता है? इसमें Adjective फ्रेज का प्रयोग हो सकता है। Adjective फ्रेज भी Adjective का ही कार्य करता है, बस उसमें एक से अधिक शब्द होते हैं, ठीक है। Adjective, अ, फ्रेज में जो है यह जो है, अ, Adjective कार्य करता है, उसमें एक से अधिक शब्द होते हैं। Adjective में एक शब्द होता है, जबकि Adjective फ्रेज में एक से अधिक शब्द होते हैं, और जो, और जो Adjective काम करता है वही Adjective फ्रेज भी काम करता है। देखिए अब इसमें देखिए थोड़ा सा बाकी सेंटेंसेस से थोड़ा डिफरेंट है। इसमें क्या करा है कि there is a book on the table, table पर एक पुस्तक है, इट इज़ द रामायण, यह रामायण है। क्या करा है, there is a book on the table, table पे एक पुस्तक है, इट इज़ द रामायण, यह रामायण है। इसको देखिए हमने कैसे कंबाइन किया है कि the book on the table is Ramayana, table पे जो पुस्तक है वह रामायण है। अब यहाँ पर देखिए ये जो ऑन द टेबल है ये किसका काम कर रहा है, ये काम कर रहा है Adjective फ्रेज का। किसका? Adjective फ्रेज का प्रयोग कर, Adjective फ्रेज का काम कर रहा है। Adjective और Adjective, Adjective फ्रेज में क्या अंतर है? Adjective में केवल एक शब्द होता है जो किसी नाउन या प्रोनाउन को क्वालिफाई करता है। Adjective, Adjective फ्रेज भी वही काम करता है, बशर्ते उसमें एक से अधिक, उसमें जो है एक से अधिक शब्द होते हैं। जैसे इसमें है ना, देखिए इसमें, इसमें क्या है, ऑन द टेबल, इसमें ऑन भी है द और, द भी है और टेबल भी है। अब आइए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्या है, कह रहा है कि there is a pen in the pocket, pocket में पेन है, it is made of steel, यह स्टील का बना हुआ है। क्या कर रहा है, there is a pen in the pocket, pocket में पेन है, it is made of steel, यह स्टील का बना हुआ है। तो इसका इस तरह होगा कि the pen in the pocket is made of steel. क्या कर रहा है, the pen in the pocket made of, made of steel, pocket में पेन स्टील का बना हुआ है। अब यहाँ पर देखिए इसमें इन द पॉकेट क्या है, ये जो है ये Adjective, यह Adjective फ्रेज है। क्या है? Adjective फ्रेज, सॉरी हाँ Adjective फ्रेज है। Adjective में क्या होता है, एक शब्द होते हैं जो कि नाउन एक प्रोनाउन क्वालिफाई करता है, और Adjective फ्रेज में क्या होता है, एक से अधिक शब्द होते हैं। सॉरी, इसमें थोड़ा सा मिस्टेक हो गया। Adjective, Adjective फ्रेज जो है ये इन द पॉकेट नहीं, ये है is made of steel. Pen कैसा है? पेन मेड ऑफ स्टील है, ठीक है, स्टील का बना हुआ है, तो थोड़ी सी गलती हो गई यहाँ पर। जो Adjective, Adjective फ्रेज होगा वह इज मेड ऑफ स्टील होगा, ठीक है। यहाँ पर क्या होगा, इज मेड ऑफ स्टील होगा ये Adjective फ्रेज। फ्रेंड्स, थोड़ा सा कभी कभी बोलने में जबान फिसल जाती है, उसके लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूँ। तो स्टूडेंट्स, इस प्रकार जो है यह Adjective का प्रयोग जो है, जो है दो या दो से अधिक सिंपल सेंटेंस को बनाने के लिए Adjective का यूज़ हम लोगों ने अच्छी तरह से पढ़ा और आशा करता हूँ कि समझ में आया होगा। तो ये फॉर्मेशन ऑफ सिंपल सेंटेंस से संबंधित जितने भी विधियाँ थीं उसमें लगभग मैंने सभी को बता दिया है, बता दिया है। केवल एक ही विधि अभी बाकी है, कंजक्शन एंड का प्रयोग करके। तो किसी दिन इसको भी मैं जो है उसका भी वीडियो बना करके अपलोड कर दूंगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, और यदि अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दीजिएगा। Thank you.